तो आज के इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाला हूं कि आप अपने black and white photo को कलरफुल कैसे कर सकते हैं। तो जानने के लिए आज के इस वीडियो को इन तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज के टाइम में हम कहीं भी जाते हैं तो इजीली हम फ़ोटोज़ क्लिक कर लेते हैं, वो भी कलरफुल, क्योंकि हमारे पास मोबाइल फ़ोन और कैमरा और और भी बहुत से ऐसे अनदर गैजेट्स हैं जिनसे हम इजीली अपने photo को क्लिक कर लेते हैं। पहले के लोगों के पास मोबाइल फ़ोन से या फिर ऐसे आज के टाइम में जो एक से एक गैजेट्स है वो नहीं होते थे, तो उनको फ़ोटोज़ क्लिक करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। तो पहले के टाइम में कैमरा होता था वो भी ब्लैक एंड वाइट, तो उस टाइम में कहीं भी जाते थे कोई पर्सन या फिर कोई ऐसा इवेंट होता था या कोई ऐसा मोमेंट होता था, यादगार मोमेंट जिसे वो याद रखना चाहते थे, आगे चल के उसे देखना चाहते थे, उस पल को याद करना चाहते थे, तो उसके लिए क्या करते थे, वो photo शूट करवाते थे। वो भी उस टाइम में ब्लैक एंड वाइट कैमरा आता था जिससे photo क्लिक होता था, तो ब्लैक एंड वाइट होता था, कलरफुल नहीं होता था। तो आज के डेट में बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो अपने पुराने याद को ताज़ा करने के लिए पुराने फ़ोटोज़ को देखते हैं, अपने पुराने black and white photos को रखते हैं। तो मैं उनके लिए इस वीडियो को बना रहा हूं ताकि वो अपने पुराने black and white photo को कलरफुल में कन्वर्ट कर पाए। तो उसके लिए आप अपने मोबाइल फ़ोन में या फिर किसी भी डिवाइस में गूगल या फिर किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। तो ब्राउज़र ओपन होने के बाद आपको यहाँ से टाइप कर लेना है colorize, C O L O R I Z E. Colorize लिखने के बाद, colorize टाइप करने के बाद यहाँ से सर्च टैब पे प्रेस कर लेंगे। सर्च पे प्रेस करते ही यहाँ से आपका colorize photo ऑनलाइन का website देखने को मिल जाएगा, तो आप इसको ओपन कर लेंगे। इसको ओपन करने के बाद यहाँ से आपका सिलेक्ट फाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो सिलेक्ट फाइल पे टैप कर लेंगे। सिलेक्ट फाइल पे टैप करने के बाद यहाँ से आप उस photo को सिलेक्ट कर लेंगे जिस photo को आप ब्लैक एंड व्हाइट से कलरफुल में कन्वर्ट करना चाहते हैं।
अगर आप।
आपको ये पता नहीं है कि आप अपने किसी भी पुराने से पुराने photo को स्कैन करके अपने मोबाइल फ़ोन में कैसे ला सकते हैं, तो उसके लिए मैंने एक एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है जिसका नाम है photo Scan. ये एप्लीकेशन गूगल का एप्लीकेशन है जो कि बहुत ही ज़्यादा सेफ और सिक्योर है। तो अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो हो सकता है आगे चल के मैं आपको एक वीडियो बना के अपलोड कर दूं जिससे जिसमें मैं आपको बता दूं कि आप ये कैसे कर सकते हैं, आप कैसे किसी भी पुराने से पुराने photo को स्कैन करके अपने मोबाइल फ़ोन में ला सकते हैं, मोबाइल फ़ोन में ऐड कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद डन पे प्रेस कर लेंगे और कुछ टाइम यहाँ पे आप वेट कर लेंगे, तब तक आपका ये photo black and white से कलरफुल में कन्वर्ट कर देगा। कुछ टाइम वेट करने के बाद कितने अच्छे तरीके से इस website ने इस photo को colorize कर दिया है, कलरफुल कर दिया है। तो उसके बाद कलरफुल होने के बाद आप यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से डाउनलोड का आपका ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो यहाँ से डाउनलोड पे टैप कर लेंगे और आपका photo ये डाउनलोड हो जाएगा। तो इसी तरह से आप इस colorize website से जाके किसी भी पुराने से पुराने black and white photo को कलरफुल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो तो I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो के साथ।